वेरोंद्रिया के मंत्रमुग्ध साम्राज्य में धुंध भरे जंगलों और घुमावदार पहाड़ियों के बीच निषिद्ध प्रेम की सदियों पुरानी कहानी छिपी हुई है। स्टार क्रॉस्ड प्रेमियों की एक कहानी जो समय और स्थान से पैर है। जादू और रहस्य के इस क्षेत्र में मोंटाग्यूज और कैपुलेट्स केवल नश्वर परिवार नहीं है, बल्कि पीढ़ियों से चाली आ रही रहस्यमय शक्तियों का उपयोग कराने वाले शक्तिशाली कुल है। मोंटाग्यूज अग्नि की मौलिक शक्तियों का उपयोग कराते हैं, जबकि कैपुलेट्स पानी की ऊर्जाओं का संचालन कराते हैं। इस प्राचीन झगड़े के केंद्र में दो युवा आत्मेन हैं, एराडाने मोंटेग और लिएंडर कैपुलेट। अपने परिवारों के बीच कड़वी दुश्मनी के बावजूद एरियादाने अपनी यूजीआर भावना और सूरज की तरह चमकते सुनहरे बालों के साथ खुद को चिंतित लिएंडर की ओर आकर्षित पाती है, जिसकी गहरी नीली आंखें समुद्र की गहराई को दर्शाती है। अनकी गप्त बैठा के छिपे हुए उपवनों में होती है, जहां नश्वर क्षेत्र और पारी क्षेत्र के बीच का पर्दा पताला हो जाता है। यहीं पर जंगली आत्माओं और जंगली लोगों की निगरानी में उनका प्यार सबसे दुर्लभ फूलों की तरह खिलता है। लेकिन जैसे जैसे उनका बंधन गहरा होता जाता है, वैसे वैसे अनेक परिवारों के बीच दुश्मनी भी बढ़ाती जाती है। अनकी रेगन में बहाने वाला प्राचीन जादू भड़क उठता है, जिससे संघर्ष की आग भड़क उठती है और उन सभी को भस्म कराने का खतरा पैदा हो जाता है। फिर भी अराजकता और विनाश के बीच एराडाने और लिएंडर एक दूसरे से अस यूजीआर भक्ति के साथ जुड़ यू है, जो सभी तर्कों को धाता बताती है। आज़ादी की बेताब कोशिश में वे बुद्धिमान जादूगरणी मॉर्गन की सलाह लेते हैं, जिसकी प्राचीन बुद्धि युगों तक फैली हुई है। उसके मार्गदर्शन से वे एक प्राचीन जादू के रहस्यों को उजागर कराने के लिए एक खतरनाक खोज पर निकलते हैं, जो अनेक युद्धारत परिवारों में शांति ला सकता है या क्षेत्र में अनकही तबाही ला सकता है। अनकी यात्रा उन्हें भयानक प्राणियों से घिरे अंधेरे जंगलों से होकर विश्वासाघाती समुद्रों के पार ले जाती है, जहां तूफान और तूफान चलते हैं, और एक जादुई भूल भुलैया के दिल में जहां समय खुद ही रुका हुआ लगाता है। रास्ते में वे सहयोगियों और विरोधियों का समान रूप से सामना कराते हैं, अपने प्यार की ताकत और अपने संकल्प की गहराई का परीक्षण कराते हैं। परीक्षणों और कष्टों के माध्यम से वे सीखते हैं कि सच्चा प्यार सिर्फ एक क्षणभंगुर भावना नहीं है, बल्कि प्रकृति की एक शक्ति है, एक बंधन जो सबसे कठिन परीक्षणों का सामना कर सकता है और सबसे अंधेरे बुराइयों पर विजय प्राप्त कर सकता है।
अंत में, जैसे ही अंतिम लड़ाई क्षितिज पर दिखाई देती है और वेरोंद्रिया का भागी अधर में लटक जाता है, एरियादाने और लिएंडर एक साथ खड़े होते हैं। उनका प्यार अंधेरे के बीच आशा की किरण की तरह चमकता है। और यद्यपि अनोखी कहानी त्रासदी में समाप्त हो सकती है, उनका प्यार हमेशा जीवित रहेगा, मानव हृदय की स्थायी शक्ति का एक प्रमाण।